हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएँगे आशा कार्यकर्ताओं से संबंधित खबर, शिक्षा मित्रों से संबंधित खबर और मिड डे मील की रसोइयों को लेकर खबर और प्रशिक्षु शिक्षकों को लेकर खबर, जो अभ्यर्थी हैं उनको लेकर भी खबर आई है। आइए देखते हैं न्यूज़। उससे पहले दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल U&V TV को Subscribe कर लीजिए और बेल का आइकन दबा दीजिए ताकि आप लोगों को हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिले। दोस्तों आइए न्यूज़ देख लेते हैं। दोस्तों पहले बात करते हैं कैबिनेट बैठक की। जी हाँ दोस्तों, ये कैबिनेट की बैठक कल हुई है। इसमें किन किन प्रस्तावों पर मोहर लगी है? इसमें आशा कार्यकर्ताओं की जो राशि बढ़ाई गई थी साढ़े सात सौ रुपये मानदेय में उन उसकी मोहर लगी है उस फैसले पर, और जो रसोइयों का मानदेय बढ़ाया गया था पाँच सौ रुपये सिर्फ उस पर मोहर लगी है। और इसमें उम्मीद की जा रही थी कि शिक्षा मित्रों के भी मैटर पर मोहर लगेगी। जो शिक्षा मित्रों के लिए खबर निकल के आई थी जितेंद्र शाही के संगठन से कि जो उन्होंने मुलाकात की थी मुख्यमंत्री जी से कि शिक्षा मित्रों को बासठ वर्ष की सेवा आयु में रखा जाएगा और उनको वेतन दिया जाएगा। तो देख सकते हैं, लेकिन इसमें कल जो कैबिनेट की बैठक हुई इसमें ना तो कोई शिक्षा मित्रों के कमेटी रिपोर्ट पे मोहर लगी या शिक्षा मित्रों से संबंधित कोई भी फाइल पे मोहर लगी है। ये खबर दोस्तों अभी निकल के आ रही है, लेकिन आशा कार्यकर्ताओं की जो साढ़े सात सौ रुपये दोस्तों बढ़ाए गए थे उस पर मोहर लगी और मिड डे मील के रसोइयों पे। तो इससे दोस्तों ये बात साफ हो गई कि जो जितेंद्र शाही के संगठन पे आरोप लगते रहे हैं बार बार शिक्षा मित्रों की तरफ से कि वो बीजेपी सरकार के एजेंट हैं, और इससे ये साबित होता है कि शिक्षा मित्रों के एक ही संगठन को सरकार की तरफ से क्यों बुलाया गया है। ये एक बड़ा सवाल खड़ा होता है शिक्षा मित्रों की तरफ से, क्योंकि और भी संगठन थे, गाजी ममाला का संगठन था, उमा देवी का संगठन था, अनिल यादव का संगठन था, और जितने भी संगठन हैं, चाहे वो त्रिभुवन सिंह का हो, अजय प्रताप हो, चाहे कोई भी हो, आपने उन संगठनों को क्यों नहीं बुलाया? सिर्फ एक संगठन को बुला के ऐसी क्या बातें हुई जो उनसे कह दिया गया कि आपको बासठ वर्ष की सेवा में रखा जाएगा और वेतन दिया जाएगा, और उसके बाद कैबिनेट की बैठक में इस प्रस्ताव पर मोहर तक नहीं लगती है। तो इससे क्या साबित होता है? ये बड़े सवाल खड़े होते हैं जितेंद्र शाही के संगठन पे दोस्तों, क्योंकि उनकी तरफ से बार बार दावा किया गया है कि प्रदेश की प्रदेश की जो सब जो सरकार है वो शिक्षा मित्रों का भविष्य सुरक्षित करेगी। यही बातें उनकी तरफ से बताई गई हैं दोस्तों। और आपको बता दें, जब ये जो इनकी तरफ से बताया गया है ये भी नहीं इसमें फिक्स है कि अंदर क्या बातें हुई या क्या निर्णय लिया गया और बाहर आके जितेंद्र शाही ने क्या खबर दी। तो ये सभी बात आरोप लगते हैं जितेंद्र शाही के संगठन के ऊपर, क्योंकि इसमें ना तो शिक्षा मित्रों की कमेटी रिपोर्ट पे मोहर लगा है और अब ये बताया जा रहा है कि आखिरी कैबिनेट की बैठक थी, अब सीधे चुनाव के बाद ही कैबिनेट की बैठक होगी। तो देख सकते हैं। और मिड डे मील की रसोइयों की तरफ से भी देखते हैं क्या प्रतिक्रिया दी गई है पंद्रह सौ रुपये पे। ये देखिए दोस्तों, सिर्फ पाँच सौ रुपये बढ़ाने पर जताई नाराजगी। जैसा कि मुख्यमंत्री ने जैसे ही मानदेय एक हजार से बढ़ाकर पंद्रह सौ करने की घोषणा की, सब देख सकते हैं सभागार में बैठे बैठी रसोईया खड़ी होकर हाथ हिलाने लगी। वे कम से कम तीन हजार रुपये मानदेय की मांग करने लगी। तो दोस्तों देख सकते हैं कि रसोइयों की तरफ से भी नाराजगी जताई गई, उनकी तरफ से आरोप लगाया गया है सिर्फ मजाक हो रहा है। जो भी रसोइया हैं या संविदा कर्मचारी हैं उनके साथ सिर्फ मजाक हो रहा है। किसी के 500 बढ़ते हैं, किसी के 750 बढ़ते हैं, तो ये मजाक हो रहा है सिर्फ और कुछ नहीं हो रहा है। चुनावी फायदा लेने के लिए ये सब किया जा रहा है। तो देख सकते हैं इस पर कड़ी प्रतिक्रिया जताई है। जितने भी रसोइया मौजूद थे सभागार में, मुख्यमंत्री ने जैसे ही घोषणा की कि 1000 से पंद्रह सौ रुपये मानदेय किया जाता है, सिर्फ पाँच सौ रुपये बढ़ने से इस महंगाई में क्या होता है, ये आरोप लगाए गए हैं रसोइयों की तरफ से। उनका साफ कहना है कि तीन हज़ार रुपये की कम से कम जो भी उनकी मानदेय था वो करना चाहिए था सरकार को दोस्तों। तो ये ये प्रदेश की सरकार पे एक और बड़ा आरोप लगता हुआ आप लोग देख सकते हैं। रसोइयों ने सीधे सभागार में खड़े होकर नाराजगी जताई अपनी कि पंद्रह सौ रुपये में आज की महंगाई में कुछ भी नहीं होता है और ये मजाक नहीं हो रहा है। देख सकते हैं आप लोग आशा कार्यकर्ताओं के साढ़े सात सौ रुपये बढ़े तो ये सब संविदा कर्मचारियों के साथ सिर्फ मजाक ही हो रहा है। और शिक्षा मित्रों को जो आरोप लगाते रहे कि चालीस हजार से दस हजार पे ले आके खड़ा कर दिया इस प्रदेश की सरकार ने, तो ये भी आरोप लगते रहे हैं प्रदेश की सरकार पर दोस्तों। और आपको बता दें दोस्तों, रसोइयों को सिर्फ दस माह का मानदेय मिलता था एक हजार रुपये, उसमें भी सिर्फ अब मिलेगा पंद्रह सौ रुपये। तो इस देख सकते हैं ये प्रदेश सरकार का कैसा फैसला है जो पंद्रह सौ रुपये में एक महीने का खर्चा कोई भी गरीब कैसे कर सकता है, ये खबर निकल के आ रही है दोस्तों। सिर्फ पंद्रह सौ रुपये बढ़ाया गया रसोइयों का। तो देख सकते हैं जो संगठन है इनके रसोइयों के जो भी हैं, जितने भी रसोइया मौजूद थे सभागार में, सभी ने कड़ा विरोध जताया है और इसमें कहा है कि उन्हें उम्मीद थी कि तीन हज़ार रुपये तक उनका मानदेय किया जाएगा ताकि उनका जीवन यापन सही से हो सके। और वैसे भी उन्हें टाइम पे मानदेय तो नहीं मिलता है, जब शिक्षकों को शिक्षा मित्रों का ही मानदेय समय पर नहीं मिलता है तो रसोइयों का कहाँ से मिलेगा। तो देख सकते हैं दस माह का मानदेय वो भी अब पंद्रह सौ के रुपए के हिसाब से मिलेगा। तो ये खबर आई, इस इस फैसले पर मोहर लगी है कैबिनेट में। और आशा कार्यकर्ताओं की जो राशि बढ़ाई गई थी साढ़े सात सौ रुपये जो राशि बढ़ाई गई थी उस पर मोहर लगी है जो कैबिनेट की है। तो देख सकते हैं इसमें शिक्षा मित्रों को भी उम्मीद थी कि शिक्षा मित्रों के लिए भी इसमें फैसला आएगा। बहुत उम्मीद थी उनके संगठनों की तरफ से कि जो जितने भी दावे करे जा चुके हैं संगठनों की तरफ से कि जो प्रदेश सरकार है वो शिक्षा मित्रों के लिए ये करने जा रही है, स्थायी समाधान करने जा रही है, बासठ वर्ष करने जा रही है, वेतन देने जा रही है, तो उसकी पोल खुलती हुई सभी संगठनों की, चाहे वो जितेंद्र शाही का हो या अनिल यादव हो, कोई भी हो। और आप देख सकते हैं उमा देवी का आह्वान है कि आज नौ तारीख को उन्होंने सभी शिक्षा मित्रों को बुलाया है लखनऊ के इको गार्डन में और कहा है कि एक बार जरूर अपनी ताकत दिखाइए इस सरकार को, फिर चाहे कोई भी कुछ करे या ना करे, ये प्रदेश सरकार के ऊपर निर्भर है, लेकिन चुनाव से पहले अपनी ताकत एक बार शिक्षा मित्रों को दिखानी चाहिए, ये उमा देवी जी की तरफ से खबर है।
और उन्होंने जो विधानसभा का घेराव किया था, वो कार्यक्रम तो उनका सफल नहीं हो सका क्योंकि उसमें शिक्षा मित्रों की संख्या ही इतनी नहीं थी कि उनका जो विधानसभा का कार्यक्रम है वो सफल हो सके। लेकिन उन्होंने एक बार फिर से आज 9 मार्च को आह्वान किया है शिक्षा मित्रों का और उन्होंने उम्मीद जताई है कि सभी शिक्षा मित्र अपनी ताकत ज़रूर दिखाएँगे इस भाजपा सरकार के खिलाफ, क्योंकि जितने भी जितेंद्र शाही के संगठन को ऐसी कौन सी परिस्थितियाँ थी जो सिर्फ़ जितेंद्र शाही के संगठन को बुला के और उन्हें ऐलान कर दिया गया और वो भी कमरे के अंदर की शिक्षा मित्रों को बासठ वर्ष सेवा होगी या इतना वेतन दिया जाएगा या कितना नहीं दिया जाएगा तो ये आरोप लगाए जा रहे हैं जितेंद्र शाही के कि सिर्फ़ जितेंद्र शाही के संगठन को ही क्यों बुलाया गया? आप उमा देवी के संगठन को भी बुला सकते थे, गाजी मामाला के संगठन को भी बुला सकते थे या सभी संगठन को बुला सकते थे, लेकिन ऐसी कौन सी परिस्थितियाँ आई जो सिर्फ़ जितेंद्र शाही के संगठन को बुलाया गया और उसके बाद बुलाया गया तो बुलाया गया, उसके बाद ऐलान भी नहीं किया गया जो खुले मंच से ऐलान किया जाए कि शिक्षा मित्रों के लिए ये होने जा रहा है या कैबिनेट में मोहर लगने जा रही है और आचार संहिता भी लगने वाली है। सभी चुनाव की तैयारियाँ पूरी हो चुकी हैं और ये आखिरी कैबिनेट की बैठक मानी जा रही थी चुनाव से पहले, जो कि हो चुकी है। और इसमें शिक्षा मित्रों के साथ सिर्फ़ धोखा हुआ है, क्योंकि जो सरकार की तरफ़ से अभी मुलाकात में जितेंद्र शाही ने बताया था कि जितेंद्र शाही का हमने आपको ऑडियो भी सुनाया था, उसमें जितेंद्र शाही ने खुद ही दावा किया था। प्रदेश सरकार ने जो भी शिक्षा मित्रों के लिए स्थायी समाधान कर दिया है, बासठ वर्ष की सेवा कर दी है और जो भी वेतन देना है वो प्रदेश सरकार तय कर लेगी, लेकिन जो सम्मान है वो वापस मिलेगा। ये सभी बातें जितेंद्र शाही की कहनी है। तो ये देख सकते कितनी सच साबित हुई हैं। जो चुनाव से पहले दावा किया जा रहा था कि शिक्षा मित्रों का स्थायी समाधान निकाल लिया जाएगा, जब कैबिनेट में ही नहीं पास है तो कैसे स्थायी समाधान निकाल लिया जाएगा, और जब घोषणा ही नहीं की है तो कैबिनेट में भी कैसे प्रस्ताव जाए। खुले मंच से मुख्यमंत्री जी ने घोषणा तक नहीं की है। तो देख सकते हैं ये सभी बड़ी खबरें हैं। और आपको एक प्रशिक्षु शिक्षकों से लेकर खबर दिखाते हैं जो प्रशिक्षु हैं, ये देख सकते हैं प्राथमिक शिक्षक भर्ती में बीएड डिग्री धारियों को शामिल करने का विरोध कर रहे थे प्रशिक्षु और पुलिस के बीच लाठीचार्ज हुआ। देख सकते हैं पुलिस के बीच झड़प हुई है। प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षक भर्ती में बीएड को शामिल किए जाने के विरोध में डीएलएड प्रशिक्षुओं ने गुरुवार को विधान भवन के सामने धरना दिया। दोस्तों इसमें देख सकते हैं पुलिस और इनके बीच में जो भी हाथापाई हुई है और लाठीचार्ज इनके ऊपर पुलिस ने किया है, ये सरकार का क्रूरतापूर्वक रूप देख सकते हैं दोस्तों कि जितने भी अभ्यर्थी हों, चाहे वो शिक्षा मित्र हों, यहाँ तक कि तो आशा कार्यकर्ताओं के ऊपर भी लाठीचार्ज हुआ था और सभी के ऊपर लाठीचार्ज हो रहा है सरकार में। देख सकते हैं ये आरोप लगाए जा रहे हैं और आप आरोप क्या सभी के सामने है, ये तस्वीर देख सकते हैं। और इसमें सभी अभ्यर्थी विरोध करते हुए जो बीएड को शामिल किया जा रहा है, जबकि शिक्षा मित्र और जो बीटीसी करे अभ्यर्थी हैं वही इतनी संख्या में है, तो बीएड को शामिल क्यों किया जा रहा है। ये भी आरोप है कि चुनाव में सिर्फ वोट पाने के लिए जो भी ये फैसले लिए जा रहे हैं उल्टे सीधे, ये सभी वोट पाने के लिए लिए जा रहे हैं और अपने फायदे के लिए लिए जा रहे हैं। तो देख सकते हैं ये खबर निकल के आ रही है, डीएलएड प्रशिक्षुओं के साथ यहाँ अन्याय है, ये बातें इनकी कहनी है दोस्तों। प्राथमिक विद्यालयों में डीएलएड प्रशिक्षुओं को नियुक्ति दी जाती थी, लेकिन अब बीएड को शामिल क्यों किया जा रहा है, जिससे कि उनके जो अधिकार हैं उस पर सीधा सीधा डाका डाला जा रहा है। ये बातें निकल के आ रही हैं इनकी तरफ से कि जो भी बीटीसी की सीटें थी अब बीएड को मिलेंगी, उसमें भी बंटवारा होगा। तो ये उनका साफ कहना है कि बी बीएड को प्राइमरी से बाहर किया जाए, बीएड को प्राइमरी में शामिल ना किया जाए। इसी को लेकर इन्होंने विधानसभा के सामने प्रदर्शन करने का फैसला किया, लेकिन वहां पे पुलिस ने इनके ऊपर लाठी चार्ज कर दिया। और जैसा कि उमा देवी जो शिक्षा मित्र हैं, उन्होंने भी विधानसभा के सामने जो भी किया था धरना प्रदर्शन विरोध करने का फैसला, उसमें भी शिक्षा मित्रों को जबरन बसों में बैठाल के भर के सीधे इको गार्डन भिजवा दिया गया था। और उसमें भी पुलिस ने पुलिस के साथ उमा देवी जी की झड़प हुई थी, हमने आपको वीडियो के माध्यम से भी दिखाया था। तो देख सकते हैं ये पुलिस के बीच झड़प हुई और लाठीचार्ज भी पुलिस ने किया। तो दोस्तों देख सकते हैं कि सभी संविदा कर्मचारियों के साथ सिर्फ और सिर्फ मजाक हो रहा है। किसी के 500 बढ़ते हैं वो भी महीने के, किसी के साढ़े सात सौ बढ़ते हैं। और शिक्षा मित्रों को उम्मीद थी कि इस कैबिनेट की बैठक में शिक्षा मित्रों के प्रस्ताव पर मोहर लग जाएगी और कैबिनेट में प्रस्ताव पास हो जाएगा, लेकिन इसमें कोई भी प्रस्ताव पास नहीं हुआ है, हम आपको बता दें। लेकिन जो इनकी तरफ से दावा किया गया है उसकी भी अब पोल खुलने लगी है जितेंद्र शाही के संगठन की तरफ से दोस्तों। और रसोइयों ने तो इनका विरोध भी कर दिया है कि जो पाँच सौ रुपये बढ़ाए गए हैं वो सिर्फ एक मजाक है रसोइयों के साथ, क्योंकि पंद्रह सौ रुपये में इस महंगाई में उनका गुजारा नहीं होता, ये साफ आरोप लगाया गया है। तो देख सकते हैं ये सभी संबंधित खबरें थी जो हमने आप लोगों के साथ शेयर की हैं दोस्तों। ये सभी खबरें जो आप लोगों तक पहुंचाना जरूरी था, इसीलिए हमने आप लोगों के साथ शेयर की है दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी लाइक करिए, शेयर करिए अपने सभी दोस्तों के साथ, अपने सभी दोस्तों तक ये खबर पहुंचाइए। धन्यवाद।